दोस्तों, आप सबका स्वागत जरूरी है, स्वागत है आप सभी लोगों का, अभिनंदन है, आप सब लोग अच्छे होंगे, मैं ऐसे आशा करता हूं और उम्मीद करता हूं कि सब लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों आपको बता दें आज के सेशन में हम एवरेज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलो, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशन क्लास के लगातार मिलते रहें। दोस्तों आज हम बात करेंगे व्हाट इज एवरेज। एवरेज के बारे में हम बात करेंगे, यानी एवरेज का मतलब औसत। तो आज हमारा जो पूरा सेशन चलेगा वो औसत पर चलेगा। और औसत बहुत महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि हर किसी टेट एग्जाम में या सुपर टेट में आपको एवरेज से सवाल हंड्रेड परसेंट आता है। साढ़े सात बजे मेरी टाइमिंग होती है गुंजा, ओके। तो आपको औसत बहुत जरूरी, जनरली औसत बड़ा सिंपल है। अगर मैं एवरेज की बात करता हूं तो एवरेज क्या होता है? कुल योग बटे कुल संख्या। आप सभी जानते हैं इस बात को, छोटी सी बात है कि total sum upon total number, यही होता है ना, इसको औसत बोलते हैं। औसत क्या होता है? कुल योग बटे कुल संख्या। और वैसे जनरली अगर मैं बात करूं आपसे तो बेसिकली आप कह सकते हैं औसत का मतलब होता है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना, किसी चीज को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना कहलाता है एवरेज, ठीक है ना। जैसे मैं आपसे बोलूं कि आठ, सात और तीन, इसका एवरेज बताओ। अगर मैं आपसे बोलूं एट, सेवन और थ्री का एवरेज बताओ तो आप आसानी से बता सकते हैं ना। आपने कहा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आठ प्लस सात प्लस तीन बटा तीन संख्या है ना, एक दो तीन, तो आठ सात पंद्रह तीन अट्ठारह बटा तीन, तो इसका एवरेज कितना आ गया? छः। तो इस तरह से हम किसी भी संख्या का एवरेज निकाल लेते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं हमें कुल योग निकालना हो तो कुल योग बड़ा आसान है, वो क्या हो जाएगा? संख्या मल्टीप्लाई बाई औसत। अगर हम एवरेज में संख्या की मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे पीछे वाले सवाल में आपने देखा औसत कितना आया छः, तो छः औसत छः संख्या कितनी आई आपने कहा तीन, तो टोटल अठारह आया ना, तो टोटल योग अट्ठारह है। इन चीजों का आपने देखा, यहां पर देखो एटीन था ना टोटल। तो आप इस फॉर्मूले के माध्यम से इसको भी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये बेहतरीन मौका है, आप सवालों को समझें। और जनरली सवाल जो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं वो पता किससे आते हैं? क्रमागत संख्याओं से। क्रमागत संख्याएं हैं, कॉन्जुगेटिव नंबर हैं, इवन सम क्रमागत संख्याएं हैं, विषम क्रमागत संख्याएं हैं, यानी ऑड कॉन्जुगेटिव नंबर्स हैं, इवन कॉन्जुगेटिव नंबर्स हैं, और वहां पर आपको प्रॉब्लम होती है उनको लेट करने में, मानने में। तो आज का सेशन आपको मैं बताऊंगा कैसे आप उनको जादुई तरीके से चुटकी में कर सकते हैं विदाउट एनी लेटिंग एक्स और ए और बी और x plus one, x plus two और एक्स प्लस थ्री, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्रमागत का मतलब होता है कॉन्जुगेट, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? कॉन्जुगेटिव।
कॉन्जुगेटिव नंबर्स, इनको क्या बोलते हैं? लगातार संख्या। लगातार मतलब जैसे आपने कहा तीन, चार, पांच, छह, सात, ये लगातार संख्याएं हैं। आपने कहा पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, ये सब कॉन्जुगेटिव नंबर्स हैं। अगर वो बोलता है समक्रमागत संख्याएं, तो ये समक्रमागत क्या होती हैं? जो इवन नंबर, जैसे हमने कहा अगर मैं बोलूं सोलह पहला इवन नंबर लिया आपने, तो उसके बाद अट्ठारह, उसके बाद बीस, यानी उनके बीच में जहां से वो स्टार्ट हो हर किसी के बीच में दो दो का गैप होता है, उसको हम समक्रमागत संख्या बोलते हैं। ऐसी विषम क्रमागत संख्याएं क्या होती हैं? होता इनके बीच में भी दो का गैप है, लेकिन यहां सॉल्यूशन क्या है कि संख्या ऑड होंगी। जैसे मैंने कहा पहली संख्या पांच लें तो नेक्स्ट विषम क्रमागत सात, उसके बाद नौ, उसके बाद ग्यारह, उसके बाद तेरह। तो ये समझ में आ गया होगा कि समक्रमागत और विषम क्रमागत संख्याएं क्या होती हैं। और ये कॉन्जुगेटिव नंबर में क्वेश्चन करने बड़े आसान होते हैं, उसको भी समझते हैं। प्रणाम सभी को मेरा, कैसे उसको भी देख लेते हैं एक बार, मैं बता देता हूं कि कैसे करते हैं। देखिए अगर मैं बोलूं प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का औसत, पहले योग निकालो, तो ये क्या होता है? ये होता है संख्या, संख्या से आगे वाली संख्या बटा दो, ठीक है ना। अगर मैं इसके एवरेज की बात करूं तो एवरेज क्या होता है? N plus one upon two. अभी मैं इनको यूज करूंगा, एन मीन्स नंबर। अगर कोई आपसे पूछे कि प्रथम आठ प्राकृत संख्याओं का औसत बताओ, तो आपको जोड़ने घटाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर प्रथम की बात करेगा तो सारी क्रमागत है, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे लगातार हैं, तो वो उनको एपी बोलते हैं, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो क्या होता है अगर मैं आठ की बात करता हूं तो हम क्या करेंगे, हम पूरा फॉर्मूला नहीं करेंगे, सिर्फ करेंगे आठ नंबर का निकालना है, एक जोड़ो और दो से डिवाइड कर दो, तो नौ बटा दो बराबर इनका औसत साढ़े चार आ जाएगा, ठीक है। अगर मुझसे बोला जाए कि प्रथम एन समप्राकृत संख्याओं का औसत, तो समप्राकृत संख्याओं का जो औसत होता है वो होता है एन प्लस वन, सिर्फ एन प्लस वन। अगर वो मुझसे बोले कि प्रथम बारह प्राकृत सम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो सिर्फ बारह में एक जोड़ दो, तेरह हो जाएगा, दैट्स इट. अगर वो ऑर्डर का पूछे प्रथम एन विषम प्राकृत संख्याओं का औसत क्या होगा, तो क्या करेंगे, जो नंबर है वही उनका औसत है, यानी एन, सिर्फ एन। जैसे मैंने कहा प्रथम सॉरी प्रथम 125 विषम संख्याओं का औसत बताओ, तो वो 125 ही रहेगा, ठीक है ना। ये बात समझ में आ गई। तो ये बेसिक टर्मिनोलॉजी है, इसको समझ जाएंगे तो सवाल बड़ी चुटकियों में आपसे बन जाएंगे। बाकी सारी चीजें मैं आपको क्वेश्चन के माध्यम से समझाता रहूंगा, जिस तरह का प्रश्न आता रहेगा उस तरह से मैं आपको एक्सप्लेनेशन देता रहूंगा, ठीक है ना। तो पहला सवाल बड़ा सिंपल सा है, निम्नलिखित संख्याओं का औसत कितना है। अब आपके सामने प्रश्न है और मैंने आपको बेसिक टर्मिनोलॉजी बता दी है, बाकी क्वेश्चन के साथ मैं एक्सप्लेन करता रहूंगा। What is the average of the following numbers.
76, 48, 84, 66, 70 और 64। बहुत बेसिक सवाल है। तो देखो अभी मैंने क्या बताया था, अगर मैं आपसे बोलता हूं कि औसत बताओ तो मैंने औसत क्या बताया था अभी कि एवरेज जो होता है वो total sum upon total digit होता है, है ना। तो करें अब एवरेज निकालना, टोटल सम कितना होगा, आपने कहा 76 प्लस 48 प्लस 84 प्लस 66 प्लस 70 प्लस 64, इन सबको जोड़ दो और डिवाइड किससे करना है, आपने कहा 1 2 3 4 5 6, 6 डिजिट है यहाँ पर, तो जो भी आपको मिलेगा वो इसका औसत हो जाएगा। बिल्कुल बेसिक है। अभी सवालों का लेवल मैं धीरे धीरे बढ़ाऊंगा क्योंकि बिल्कुल बिगिनिंग से शुरू किया है, तो मैं मान के चलता हूं कि आपको अभी कुछ नहीं आ रहा, आप बिल्कुल जीरो से पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो घबराइएगा नहीं कि सवाल ये तो हमें आते हैं, हम ये इनको क्यों करें, तो आगे सवाल बड़े होंगे, ठीक है ना। तो बेसिस यही है। तो जोड़ें 6 और 4 10, 10 20 और 8 28 का 8 का हासिल लगे 2, 6 और 2 8 7 15 और 6 21 8 29 4 33 और 7 40, तो 6 छंग 36 और 6 8 48, तो 68 जो है इसका आंसर होगा। तो इनका एवरेज कितना है 68। समझ में आ गया? बेसिक सवाल था, बिल्कुल बेसिक फंडे से था एकदम, जो आपको बहुत आसान लगा होगा और आपने इसको आसानी से कर भी लिया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक और सवाल फिर लेते हैं आगे। बहुत बढ़िया प्रिया, आपका आंसर बहुत अच्छा है। एक और सवाल चलो देखते हैं। प्रथम 9 अभाज्य संख्याओं का औसत कितना है? What is the average of first 9 prime numbers? तो पहली 9 अभाज्य संख्याओं का औसत आपको बताना है। तो देखेंगे जवाब क्या मिलेगा, औसत संख्या क्या मिलेंगी, 9 11 11 सही 2 बटा 9 या 11 सही 1 बटा 9। तो लेट्स सी, देख लेते हैं जवाब में क्या प्रतिक्रियाएं होती हैं आपकी। तो देखो प्राइम नंबर के बारे में बात की है और प्राइम नंबर क्या करने पड़ेंगे, तो आपको पहले 9 प्राइम नंबर लिखने हैं। और पहले 9 प्राइम नंबर कौन से होते हैं, पहला प्राइम नंबर 2 होता है, 3, उसके बाद 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, यही हो गया ना, 4 4 8 और 1 9। तो ये आपके 9 जो हैं वो पहले प्राइम नंबर से, इनका औसत पूछा है। तो क्या करेंगे, गुड इवनिंग बात, तो क्या करेंगे, इन सबको जोड़ना है और 9 से डिवाइड करना है, क्योंकि नंबर कितने हैं 9, सबको जोड़ें तो 9 और 1 10 7 17 3 20 और 1 21, 21 और 7 28, 28 और 5 33, 3 36 2 38, 3 और 2 5 और 5 10 7 17, इधर से होते हैं 9 और 1 10 और 7 17, 17 3 20 और 1 21, 21 और 7 28, 28 5 33 और 3 36 और 2 38, कोई छूट नहीं है, 11 13 17 19 23, माफ करना इट्स 23, मैंने इक्कीस कैसे लिख दिया, इट्स 23, क्योंकि 21 तो 7 से कट जाता है ना, तो 7 3 10 9 19 3 22 और 1 23 और 7 30 और 10 40 का 4 का हासिल लगा 1, चार दो छः और एक सात और एक आठ नौ और एक दस, हंड्रेड। तो यानी प्रथम नौ अभाज्य का योग कितना होता है? हंड्रेड होता है। अब हंड्रेड में क्या करें, डिवाइड कर दें कितने का, नाइन का, क्योंकि नाइन संख्याएं हैं, क्योंकि एवरेज क्या होता है, कुल योग बटे कुल संख्या। तो डिवाइड करें तो ग्यारह नाम निन्यानवे एक बटा नौ। तो राइट ऑप्शन क्या है, प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का औसत ग्यारह सही एक बटा नौ। और इस तरह के क्वेश्चन ज्यादातर एग्जामिनेशन में आपसे पूछ लिए जाते हैं। आप सभी लोग इनके आंसर्स कमेंट में जरूर करें क्वेश्चन नंबर लिख करके कि क्वेश्चन नंबर दो का आंसर ये आपका आया है, ठीक है ना। जब भी आप वीडियो देख रहे हो तभी इसका आंसर करें। एक और सवाल, एक और प्रश्न, आसान सवाल है, चलो एक और बताओ। सौ से कम सभी संख्याओं का औसत कितना है? अब देखो सौ से कम जितनी भी सम जितनी भी संख्या है उनका औसत बताओ। और ये मैंने अभी बताया था, सौ से कम सभी संख्याओं का औसत, what is the average of all numbers less than hundred. कितना आसान सवाल है। तो देखूंगा आपका जवाब मुझे क्या मिलता है इस क्वेश्चन के लिए। कर सकते हैं, बहुत सिंपल है। इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब है कि एक दो तीन चार up to up to ninety nine, क्योंकि सौ से कम यही तो संख्याएं होंगी। अगर मैं सौ से कम संख्याओं की बात करूं तो सारी संख्या एक से लेकर निन्यानवे तक हो गई। अब क्या करें, अब आपको मैंने अभी बताया था ये सब प्राकृत संख्या है ना, एक से लेकर निन्यानवे तक। इसके दो तरीके थे, या तो आप ऐसे कर लो n plus one upon two कितना हो जाएगा, ninety nine plus one upon two बराबर हंड्रेड अपॉन टू बराबर फिफ्टी। या हम क्या करते हैं, हम फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दोनों को जोड़कर आधा भी कर देते हैं। क्या कर देते हैं, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दोनों को ऐड कर दो, तो एक प्लस निन्यानवे बटा दो, तो that is hundred upon two. आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हैं, फर्स्ट और लास्ट को जोड़ के आधा कर दो, या फिर, लेकिन कब, जब संख्याएं लगातार हों, इसको तभी अप्लाई करना है जब संख्याएं कॉन्जुगेटिव हो, यानी लगातार हो, उनके बीच में बराबर का डिफरेंस हो। अगर बराबर का डिफरेंस नहीं है तो हमें सवाल इस तरह से ही करने पड़ेंगे जैसे मैंने आपको पहले दो सवाल बताए, ठीक है, वेरी गुड। एक और प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रखता हूं, फिर मैं देखूंगा इसका जवाब क्या मिलेगा। चलिए अब देखो बहुत सिंपल सवाल है, चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत सत्ताईस है, इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? The average of four consecutive numbers is 27. Which of the following is the largest number? तो देखेंगे जवाब क्या मिलेगा। सिंपल सवाल है, करने की कोशिश करेंगे। अब देखो अगर मैं आपको बताऊं कि हम स्टार्टिंग से सवालों को ऐसे करते हैं कि मैंने माना पहली संख्या a है, दूसरी संख्या a plus two, तीसरी संख्या a plus four, चौथी संख्या a plus six हो जाएगी। अब इन चारों को आप जोड़ें, है ना, इन चारों को जोड़ने पर आपको 27 आना चाहिए। तो ये एक बहुत बड़ा प्रोसेस है, तो इसको मैं आपको नहीं बताऊं क्योंकि कई बार आप इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ए प्लस वन माने कि ए प्लस टू माने, ये डिपेंडेंसी आप पर होती है। तो हम इसको शॉर्टकट से आपको बताते हैं, ध्यान से समझिए कैसे कर सकते हैं। उसने बोला चार क्रमागत संख्याओं का औसत सत्ताईस है, अब इसका मीनिंग क्या हुआ, जब चार क्रमागत सम संख्याएं उनका औसत 27 है, तो भाई औसत का मतलब मिड टर्म, यानी ये चार संख्याएं वन टू थ्री फोर। और मैंने क्या बताया आपको कि जब भी आप किसी संख्याओं का, क्रमागत संख्याओं का औसत निकालेंगे तो वो हमेशा मिड में होता है। कहां होता है? हमेशा बीच में होता है। तो अगर हम बात करें चार संख्याओं के बीच में, तो ये आया ना 27, तो ये 27 यहां पर है, दो संख्या इधर दो संख्याएं, बीच में 27 रखा और ये सारी इवन नंबर्स हैं, सम लिखा है ना उसने। तो 27 से पहली सम संख्या आपने कहा 26 और 27 के बाद वाली संख्या 28, इन दोनों को जोड़ के आधा करोगे तभी तो 27 आएगा। हो गया सवाल, 26 से पहले 24, 28 के बाद में 30, चारों संख्याएं मिल गई आपको। सिर्फ आप मुंह जबानी विदाउट पेन इन सवालों को हल कर पाएंगे। अभी मैं बहुत सारे सवाल कराऊंगा। मैंने क्या बताया, हाँ अगर ये संख्या पांच होती तो और आसान होता, फिर तो मैं बीच में ही संख्या मिल जाती। आगे लूंगा ऐसे सवाल। ये समझ में आया मैंने क्या बताया कि जब भी नंबर कॉन्जुगेटिव होते हैं, क्रमागत होते हैं, तो उनका औसत हमेशा मिड में आता है, उन सभी संख्याओं के एग्जैक्ट बीच में आता है। जब हमने 27 यहां देखा तो 27 इन दोनों का औसत हुआ। अब 27 से पहली संख्या 26, 27 के बाद वाली संख्या 28, तो अब इससे अब ये सारे इवन नंबर्स है ना, तो 26 से पहला इवन नंबर 24 और 28 के बाद वाला 30। चार संख्याएं पूछी थी, चौथी संख्या सबसे बड़ी है 30, इसका सही जवाब है। क्लियर है, समझ में आ गई बात? कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को? तो यहां पर आपको जो ना वो मानने वाली जो टेक्निक थी कि ए प्लस वन माने ए प्लस थ्री माने ए प्लस, उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। ठीक है, एक और सवाल लेते हैं फिर। ऐसे मैंने बहुत सारे सवाल रखे जो आपको आसानी से आपके आंसर्स को बता पाएंगे। एक और question, A B C D चार क्रमागत विषम संख्याएं हैं जिनका औसत 42 है। अब देखो कौन सी संख्या, विषम संख्याएं हैं, ध्यान रखना। चार नंबर हैं, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया और डी हो गया। चार विषम है यानी ऑड नंबर है, उनका औसत 42 है। मैंने क्या कहा, जब भी संख्याएं क्रमागत दी हो, अभी बताता हूं कि यहां पर देखिएगा, जब भी संख्याएं क्रमागत दी हो तो उनका एवरेज हमेशा मिड में आता है, मिड में तो कोई संख्या नहीं है, तो यहां पर 42 आ गया। बात समझ में आ गई। अब ये सारी ऑड नंबर हैं, तो 42 से पहला वाला ऑड नंबर कितना होता है, 41, और 42 के बाद वाला 43, क्योंकि अब इन दोनों का औसत निकालोगे इकतालीस प्लस तैंतालीस बटा दो तो बयालीस ही आएगा ना। तो ये सिर्फ हमारा आंसर निकालने का एक हथियार है। 42 मिड में, इससे पहले वाली ऑड नंबर इकतालीस, इसके बाद वाली 43। अब ये सारे ऑड नंबर्स हैं, तो 41 से पहला ऑड नंबर कौन सा होता है, 39, और 43 के बाद वाला ऑड नंबर कौन सा होता है, आपने कहा सर 45, यही तो है। तो आपको चारों वैल्यू मिल गए। अब क्या करें, उसने बोला बी तथा डी का गुणनफल, तो बी ये है और डी ये है, इन दोनों की गुणा कर दो, तो 45 मल्टीप्लाई बाई 41, तो 45 से कम 45 हासिल लगे 4, 45 चौका 180 और 4 एक सौ चौरासी।
राइट ऑप्शन 1845। समझ में आ गया? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो बस आपको इवन नंबर दिए हैं चाहे ऑड नंबर दिए हैं, आपको सिर्फ अगर ये संख्याएँ ऑड होती तो और आनंद की प्राप्ति होती, वो मैं आगे कराऊँगा आपको कैसे करेंगे उस आनंद की प्राप्ति को। आप अभी समझ में आया मैंने क्या बताया सब लोगों को? एक बार यस करके बता दो, अब तक जो मैं पढ़ा रहा हूं क्या आपको समझ में आ रहा है? तो कमेंट सेक्शन में एक यस कर दीजिएगा सभी लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं। बहुत बढ़िया, समझ में आ गया तृप्ति, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल की बात करते हैं और जानते हैं one more question for you at your screen. चलो, पांच संख्याओं का योग 240 है, इनमें से पहली दो संख्याओं का औसत 30 है और अंतिम दो संख्याओं का औसत 70 है, तो तीसरी संख्या बताओ क्या होगी? The sum of five numbers is 240, the average of first two numbers is 30 and the average of the last two number is 70. What is the third number? 33, 60, निर्धारित नहीं किया जा सकता, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। तो देखेंगे जवाब क्या मिलेगा। उम्मीद करूंगा जवाब में कोई भी दिक्कत आपसे नहीं आएगी और आप आसानी से सारे सवालों को हल करेंगे। कंप्लीट एवरेज का चैप्टर चल रहा है और इसमें दो सेशन में कराऊंगा, एक बेसिक वाला, एक थोड़ा सा टफ वाला। और तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। देखो सवाल समझो, पांच संख्याएं हैं तो पांच संख्याओं का योग टोटल कितना दिया है? 240, ये इनका योग है। उसने बोला सवाल में कि पहली दो संख्याओं का औसत 30 है, तो जब पहली दो संख्याओं का औसत कितना हुआ 30। और मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था अगर आप इनका टोटल निकालना चाहें तो टोटल क्या होता है? औसत मल्टीप्लाई बाई संख्या। तो संख्या दो है, औसत 30 है, तो इन दो संख्याओं का योग कितना हुआ 60। उसने दो बोला आगे वाले सवाल में अंतिम दो संख्याओं का औसत 70 है, तो अंतिम दो संख्याओं का औसत 70 है, तो टोटल कितना होगा? आपने कहा सर दो गुणा सत्तर एक सौ चालीस। अच्छा मैं आपसे पूछूं, संख्या होगी दो और दो चार, तो चार संख्याओं का टोटल कितना हुआ? आपने कहा 60 और 140 200, तो चार संख्याओं का औसत 200 है, ये तो बात समझ में आ गई। चार संख्याओं का औसत 200 है और प-, चार संख्याओं का योग 200 है और पांच संख्याओं का योग जो 240 है, तो अगर इस पांच संख्या में से मैं चार संख्या घटा दूं तो बीच वाली संख्या का वैल्यू मिलेगा ना मिलेगा? आप कहेंगे बिल्कुल मिलेगा। तो मैंने पांच संख्याओं का टोटल 240 था, चार संख्याओं का टोटल 200 था, इसमें से घटाएं तो 40 मुझे मिल गया। उस एक संख्या का जो मिड में है उसका वैल्यू 40 है। क्लियर है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जी।
हाँ डेली क्लास होता है पूर्णिमा। ओके, बात समझ में आ गई जी, कोई समस्या तो नहीं? तो भाई लाइक भी करते रहे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहे, जिससे कि आपको कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो और आप आसानी से सारे सवालों को हल करें। तो एक और प्रश्न मैं आपके स्क्रीन पर रखना चाहूंगा, एक और सवाल। ये समझ में आ गया ना सबको? कोई अगर नहीं समझ में आया तो वो एन लिख सकता है, जिससे कि मुझे पता लग जाए कि समझ में नहीं आया है, जिससे कि मैं फिर आगे और दोबारा से इसको समझाऊं। चलो बताओ, पांच संख्याओं का औसत 65 है, पैंसठ है। इनमें से प्रथम दो संख्याओं का औसत इक्यासी और अंतिम दो संख्याओं का औसत अड़तीस है। तो तीसरी संख्या बताओ। बिल्कुल पहले वाला सवाल है, थोड़ा सा अंतर है बस, जल्दी से करके बताइएगा। सवाल को सही से पढ़ें, ये बहुत जरूरी है। अगर आप प्रश्न को सही से पढ़ लेते हैं तो साठ प्रतिशत उत्तर आपका सही आ जाएगा, अगर सिर्फ प्रश्न को धैर्यपूर्वक और शांतिपूर्वक पढ़ेंगे तो। तो देखेंगे आपका जवाब हमें क्या मिलता है। ओके प्रिया, अभी बताते हैं प्रिया, इसको भी और इसको भी बताते हैं, डोंट वरी। तो देखते हैं जवाब। उसने बोला कि पांच संख्याओं का औसत पैंसठ है। इस सवाल में उस सवाल में क्या अंतर है? यहां पर पांच संख्याओं का योग दिया था तो हमने सीधा योग लिख लिया था, लेकिन यहां पर क्या है, पांच संख्याओं का एवरेज दिया है, कितना है, पैंसठ। तो हम अगर टोटल निकालेंगे पांच संख्याओं का तो क्या होगा, आपने कहा फाइव मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी फाइव, तीन सौ पच्चीस। तो यहां पर हमें योग निकालना पड़ेगा, हमें यहां से योग निकालना पड़ेगा। इज इट क्लियर? बात समझ में आ गई? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को? चलिए, उसने बोला कि पहली दो संख्याओं का औसत इक्यासी है। जब पहली दो संख्याओं का औसत इक्यासी है तो टोटल कितना हुआ? आपने कहा टू मल्टीप्लाई बाई एट्टी वन तो वन सिक्सटी टू। आपने कहा अंतिम दो संख्याओं का औसत अड़तीस था तो इसका टोटल कितना बना? आपने कहा दो गुणा अड़तीस तो कितना हुआ? आपने कहा छिहत्तर। यही होगा ना। अब उसने बोला कि पांच संख्याओं का टोटल तो ये रहा और दो और दो चार संख्याओं का टोटल ये रहा, तो चार संख्याओं का टोटल कितना बन जाएगा? अभी बताते हैं। तो ये चार संख्याओं का औसत कितना बन जाएगा? आपने कहा दोनों को जोड़ो, छह और दो आठ, सात और छह तेरह, एक और एक दो सौ अड़तीस। तो भाई चार संख्याओं का टोटल दो सौ अड़तीस है और पांच संख्याओं का टोटल तीन सौ पच्चीस है। तो भाई अगर मैं पांच संख्याओं में से चार संख्या निकालूं तो एक बची संख्या का मिलेगा ना, तो तीन सौ पच्चीस माइनस दो सौ अड़तीस, तो पंद्रह में से आठ गए सात और ग्यारह में से तीन गए आठ, तो सत्तासी होगा उस संख्या का मान। क्लियर है? बात समझ में आ गई? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अभी पहला वाला आपको प्रॉब्लम हो रहा तो मैं समझाता हूं फिर से।
दोनों सेम सेम है। देखो मैं इसको और तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं, ध्यान से समझिएगा। ये पांच संख्याएं हैं, A plus B plus C plus D plus E। मैंने माना पांच संख्याएं थी। उसने बोला इन पांच संख्याओं का टोटल कितना, 240। उसने बोला पहली दो संख्याओं का जो औसत है, इन दो संख्याओं का जो एवरेज है वो कितना है, 30 है, और अंतिम दो संख्याओं का जो एवरेज है वो कितना है, 70 है। तो जब इनका एवरेज दो संख्याओं का 30 है तो टोटल कितना हो जाएगा, आपने दो की गुणा कर दी तो इन दोनों संख्याओं का टोटल कितना हुआ, 60। इन दोनों संख्याओं का टोटल कितना हुआ, 140। अब मुझे बताओ कि भाई A B D C D E ये चार संख्याओं का टोटल कितना हुआ टोटल। आपने कहा कि सर ये हो गया 60 प्लस सी प्लस 140 बराबर 240, तो सी प्लस 200 बराबर 240, तो सी कितना हो गया 240 माइनस का 200। अभी समझ में आया, अभी क्लियर है? तो इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि मैं इतना लंबा नहीं कर रहा हूं, इसलिए मैंने डायरेक्ट आपको बताया था कि जब पांच संख्या टोटल में से आपने इन चार संख्याओं का निकाला तो मिड संख्या बच जाएगी। क्लियर हुआ? ऐसे ही ये आगे वाला सवाल था। <clears throat> बात समझ में आ गई होगी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? No issue, no problem. Okay, let's see, move to the next. देखते हैं एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर, अब क्या इसका जवाब आप देंगे। एक और सवाल है आपके लिए, ये रहा। दो संख्याओं ए तथा बी का औसत 20 है, बी तथा सी का औसत 19 है और सी तथा ए का औसत 21 है, तो ए का मान कितना है? तो देखते हैं, the average of two numbers A and B is 20, the average of B and C is 19 and the average of C and A is 21. What is the value of A? तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है। सिंपल सवाल पर जल्दी से जवाब देने की कोशिश आपकी तरफ से होनी चाहिए और मुझे उम्मीद है कि जवाब अच्छा मिलेगा। सिंपल देखो, उसने, मैं डिटेल से बताता हूं, उसने बोला कि ए और बी औसत मीन्स कैसे निकालते हैं, कुल संख्या ए और बी, औसत मतलब दो का भाग, कुल योग बटे कुल संख्या, वो 20 लिखा है। उसने बोला बी प्लस सी बटा दो कितना हो जाएगा, आपने कहा यह है 19। उसने कहा सी प्लस ए कितना हो जाएगा, आपने दो का डिवाइड कर दिया क्योंकि औसत दिया है 21। तो अगर मैं आपसे बोलूं यहां से कि भाई ए प्लस बी बताओ कितना है, आपने कहा 20 गुणा दो बराबर 40। मैंने बोला बी प्लस सी बताओ, तो आपने कहा सर 19 मल्टीप्लाई बाई टू बराबर 38। आपसे कहा कि सी प्लस ए का टोटल बताओ, तो दो आपने उधर भेज दिया, तो कितना हुआ 21 मल्टीप्लाई बाई दो बराबर 42। अच्छा, अब इन सभी संख्याओं को अगर मैं जोड़ूं तो मुझे क्या मिलेगा, इन सभी संख्याओं को जोड़ूं तो ये क्या हो जाएगा, देखो इधर से जोड़ते हैं, ए प्लस बी plus B plus C plus C plus A is equal to चालीस अस्सी एक सौ बीस। आप कह सकते हैं इसको ऐसे कि एक एक ए दो A plus B plus C is equal to एक सौ बीस। तो आपने कहा ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर मैं यहाँ से बोलूं A plus B plus C का वैल्यू, तो आपने कहा एक सौ बीस बटा दो बराबर साठ। यानी अब आपके सामने ये इक्वेशन क्या आई कि अगर आप ए बी और सी तीनों को जोड़ते हैं तो साठ आता है। उसने बोला कि मुझे ए का वैल्यू बताओ, तो अगर मैं इसमें से बी और सी का वैल्यू घटा दूं तो ए का मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो आपने देखा बी प्लस सी का वैल्यू कितना था, थर्टी एट था, तो मैंने थर्टी एट पुट कर दिया। A plus thirty eight is equal to sixty, तो ए बराबर व्हाट, आपने कहा सिक्सटी माइनस का थर्टी एट बराबर ट्वेंटी टू, तो ए का वैल्यू कितना है, ट्वेंटी टू होना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी। समझ में आ गया जी? बिल्कुल बेसिक से सवाल लेकर चल रहा हूं, धीरे धीरे इन सवालों के मैं लेवल को अप करता जा रहा हूं और मुझे उम्मीद है आपको समझ में भी आ रहा होगा। हालांकि बच्चे पढ़ना कम पसंद करते हैं जब सवाल थोड़े से भारी हो जाते हैं, लेकिन आप सब बहादुर हैं जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी लोग इसको समझें। इस तरह के सवाल एग्जामिनेशन में आते हैं। ओके, आगे बढ़ें, एक और सवाल लिया जाए फिर तो सब तैयार हो गए हैं। तो वन मोर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर मैं रखूंगा और मुझे उम्मीद है कि इसका जवाब आप जरूर देंगे। <clears throat> चलिए, किसी कक्षा के विद्यार्थियों का औसत प्राप्तांक अड़सठ है, कक्षा में लड़कियों का औसत प्राप्तांक अस्सी तथा लड़कों का औसत प्राप्तांक साठ है। कक्षा में कितने प्रतिशत विद्यार्थी लड़के हैं? देखिए, जब आपको ऐसा सवाल मिल जाता है जैसे आपके सामने लिखा है, तो ये सवाल अगर बेसिक से करोगे कि माना विद्यार्थियों की संख्या बराबर एक्स, तो ये आपको बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग होगा और आप सवाल को कर भी नहीं पाएंगे। तो हम इसको यूज करते हैं एलिगेशन मेथड से। किससे करते हैं? एलिगेशन। अब ये एलिगेशन मेथड क्या होता है? एलिगेशन मेथड तब लगा सकते हैं जब आपको तीन संख्याएं दी हों, तीनों एक ही यूनिट में हो और दो संख्याओं के बीच में तीसरी संख्या हो, यानी दोनों का एवरेज उनके मिड में हो। तो अगर मैं बात करूं यहां पर कि भाई ये होगी गर्ल्स, ये हो गए बॉयज, तो गर्ल्स कितना औसत है गर्ल्स का अस्सी ना, और बॉयज का कितना है साठ, और पूरी क्लास का यानी गर्ल्स और बॉयज का मिलाकर कितना है, आपने कहा सिक्सटी। यहां तक कोई प्रॉब्लम है? तो मैंने इसको ऐसे लिख लिया, गर्ल्स का एक तरफ दिया था औसत, बॉयज का एक तरफ दिया था, और पूरी क्लास में लड़के और लड़की दोनों का मिलाकर सिक्सटी एट था। तो हम क्या करते हैं, हम इन दोनों का डिफरेंस निकालते हैं, इन दोनों का। तो अस्सी माइनस का सिक्सटी एट कितना बचा, आपने कहा बारह।
इन दोनों का डिफरेंस निकालते हैं। 68 माइनस का 60 कितना बचा? 8। तो ये संख्याएं बस इनको सिंप्लीफाइड कर लो। आपने कहा कि 4 से डिवाइड करें तो 4 दूनी 8 और 4 तिया 12, यानी इसका मतलब कितना हुआ कि उस क्लास में गर्ल्स और बॉयज का जो रेशो है वो दो अनुपात तीन। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अब उसने बोला दो अनुपात तीन, मुझे टोटल बच्चे निकालने की जरूरत नहीं पड़ी। उसने बोला गर्ल्स और बॉयज का अनुपात दो अनुपात तीन है, क्योंकि अब उसने बोला कक्षा में कितने प्रतिशत लड़के हैं। अब लड़के कितने हैं टोटल, आपने कहा दो, सॉरी तीन, और टोटल बच्चे कितने, तीन और दो पांच, और परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करते हैं सौ की गुना, तो पांच में बीस का डिवाइड करें, बीस तीस साठ, तो क्लास में साठ परसेंट लड़के हैं। कोई प्रॉब्लम जी? तो मैंने इसको एलिगेशन, अगर आप इसको बेसिक से करेंगे तो ये बहुत परेशान करेगा, क्योंकि आपको मानना पड़ेगा माना विद्यार्थियों की संख्या बराबर x, तो अड़सठ एक्स इनका टोटल हो गया। लड़कियों का औसत प्राप्तांक अब आपको पता नहीं है कि x माने के y माने, तो इन सवालों का सबसे अच्छा समाधान एलिगेशन में फिर से बता देता हूं एलिगेशन कैसे लगाते हैं। मैंने कहा एक तरफ छोटा रेशो एक तरफ बड़ा रेशो, वो किधर भी रख सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो एवरेज है दोनों का उनके बीच में दोनों का डिफरेंस निकालें तो ये आपको एवरेज की फॉर्मेट में मिल जाएगा, तो ये आपको किसी रेशो के फॉर्मेट में मिल जाएगा। अब यानी गर्ल्स का रेशो दो है और बॉयज का रेशो तीन है, तो गर्ल्स और बॉयज का रेशो दो अनुपात तीन का है। तो अब उसने बोला कि टोटल बॉयज कितने हैं, तो बॉयज तीन है ना, और टोटल बॉयज की क्लास में बच्चे कितने हैं, दो प्लस तीन पांच, तो तीन बटा पांच गुणा सौ। तो यहां पर आपको बच्चों की संख्या निकालनी नहीं पड़ी, ठीक है ना। ये एलिगेशन अगर समझ में आएगा तो मैं आगे एलिगेशन का चैप्टर लूंगा, उसमें सारे क्वेश्चन में एलिगेशन से ही कराऊंगा, ठीक है ना, जिससे कि आपको एक एक पार्ट एक एक चीज क्लियर हो जाए। ओके, एक और सवाल, किसी परीक्षा में छात्र छात्राओं को औसत प्राप्तांक क्रम से 71 और 73 है, समस्त विद्यार्थियों के औसत प्राप्तांक 71.8 है, छात्र तथा छात्राओं का अनुपात बताओ। अब देखो यहां पर उनके औसत प्राप्तांक दिए हैं और टोटल विद्यार्थियों के भी औसत प्राप्तांक दिए हैं, फिर वही क्वेश्चन है। अब जल्दी से इसको आप अप्लाई करो और मुझे बताओ इसका आंसर क्या होगा। सिंपल सवाल है जी, उम्मीद करूंगा आसानी से इसको कर लेंगे आप। देखो मैंने क्या कहा, एक तरफ आपने लिखे छात्र छात्राओं का, तो औसत प्राप्तांक छात्र का कितना है, ये हो गया बॉयज। तो आपको घबरा घबराने की जरूरत नहीं इन सवालों में। ये हुए बॉयज, एक तरफ होगी गर्ल्स, बॉयज का था 71, गर्ल्स का था 73, और दोनों का जो बीच में था, दोनों पूरी क्लास का एवरेज जो था वो 71.8 था। तो लगा दो इस पर एलिगेशन, अगर मैं इसको घटाऊं तो कितना मिलेगा दोनों का डिफरेंस, आपने कहा 0.8, इन दोनों को घटाऊं तो कितना बचेगा, आपने कहा 1.2। बात समझ में आ रही है?
दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दिया मैंने। यहाँ क्या लिखा मैंने, ध्यान से समझते रहो, ये मैंने कहा 71.8 माइनस का 71, तो ये आ गया। इसमें से इसको घटा दो तो 73 माइनस का 71.8, ये प्लस में आएँगी वैल्यू। अब इसको शॉर्ट कर लो, अगर मैं इसको पॉइंट चार से डिवाइड कर दूं तो दो आया, तीन आया, तो रेशियो क्या बना, तीन अनुपात दो। तो क्लास में बॉयज और गर्ल्स का रेशियो कितना है, थ्री रेशियो टू। समझ में आ रहा है ना सब लोगों को? कोई ऐसा मेरा साथी जिसको प्रॉब्लम हो रही हो क्वेश्चन में? वैसे मुझे लगता नहीं कि प्रॉब्लम होंगी, क्योंकि आप आसानी से सवालों को हल करते जा रहे हैं और आपको चीजें समझ में आती जा रही हैं। इससे बेटर और क्या होगा। बहुत ही खूबसूरती से आप लोग अपने जवाबों पर तुले हुए हैं। बहुत बढ़िया राजकुमार। एक और सवाल आपके स्क्रीन पर लेता हूं फिर। प्रथम सौ धन पूर्णांकों का औसत कितना है? What is the average of first hundred positive integers? ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया था, जल्दी से बताइएगा। What is the average of first hundred positive integers? 100, 51, 50.5 या 49.5? देखेंगे जवाब में क्या मिलेंगे आपके answer. Let's see what will be the right answer from your side. प्रथम 100 धन पूर्णांकों का औसत कितना है ये आपको बताऊं। What is the average of the first 100 positive integers? अभी मैंने बताया ना, पहले धन पूर्णांक कौन से होते हैं, 1 2 3 4 अप टू अप टू 100। अब इसके दो तरीके मैंने आपको बताए थे, या तो आप सीधा ऐसे कर लो n plus one upon two, तो n कितना 100 है, तो 100 प्लस वन अपॉन टू बराबर पचास पॉइंट पांच है ना। अगर हम बात करते हैं average of first 100 positive integers, तो हम इसको ऐसे भी कर सकते थे, first term plus last term बटा दो, तो ये 101 बटा दो हो जाता, तब भी इसका आंसर 50.5। कितना आसान सवाल था। आपके आंसर में आने में बड़ी देरी होती है, आपके जो आंसर्स हैं उनको करने में बड़ी देरी लगाते हो, जबकि नहीं देरी की आवश्यकता नहीं है। चुटकियों के सवाल हैं तो इनको चुटकियों में ही सॉल्व करो, इसमें तो पेन की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं 100 में एक जोड़ोगे 101 आएगा, 101 में 2 का डिवाइड करोगे तो कितना आएगा। आपने कहा सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, 100 में एक, 101 में 2 का भाग करेंगे तो 50.5 आ जाएगा। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत बढ़िया, समझ में आ रहे हैं। एक और सवाल लेते हैं फिर जी, एक ही व्यक्ति बस कमेंट कर रहे हैं। प्रथम 10 समप्राकृत संख्याओं का औसत कितना है? What is the average of the first 10 even natural numbers? First, what is the average of the first 10 even natural numbers?
पहली दस समप्राकृत, इवन नंबर से याद रखना, दस समप्राकृत संख्याओं का औसत कितना है। ये मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताए थे कि जब वो पूछे कि टोटल क्रमागत यानी लगातार संख्याओं का कितना है तो क्या करना है। आपसे पूछे कि समप्राकृत यानी इवन नेचुरल नंबर्स का पूछे प्रथम तो क्या करना है। और शायद आपको याद आ गया होगा, मैंने आपको बताया था कि जब भी आप इवन का करेंगे तो n प्लस वन करते हैं, है n प्लस वन बहुत ईजी है, n प्लस वन तो n कितना है दस, दस में एक जोड़ दो ग्यारह, कितने आसान सवाल है। तो अब आपको मेहनत नहीं करनी है कि पहले आप दस संख्याओं का सम निकालेंगे तो संख्या क्या है, दो है, चार है, छह है, आठ है, दस है, ऐसे ऐसे आप निकालेंगे दस संख्याओं का। अब पहले इनका टोटल करोगे फिर इसमें दस से भाग करोगे, जो बहुत टाइम टेकिंग होगा। जबकि इस तरह के सवालों को तो आप विदाउट पेन कर सकते हो। वैसे बता दूं सम संख्याओं का योग कितना होता है, n into N plus one होता है। तो n कितना है दस, दस इंटू दस प्लस एक, तो कितना होता है दस गुणा ग्यारह बराबर एक सौ दस, एक सौ दस हो गया। अब औसत निकालेंगे तो कुल योग एक सौ दस और कुल संख्या दस, कितना आएगा ग्यारह। तो मैं इतना बड़ा काम क्यों करूं जब मुझे पता है कि एन प्लस वन ही करना है, है ना। तो मुझे इतना बड़ा काम टास्क करने की जरूरत क्या है जब मुझे पता है कि मुझे सिर्फ एक ही जोड़ना है तो मेरा आंसर मुझे मिल जाएगा। इजी था। चलिए तो वन क्वेश्चन और पढ़ते हैं और देखते हैं एक और जवाब। चलो बताओ, यदि सात क्रमागत संख्याओं का औसत तैंतीस है तो इनमें से बड़ी संख्या कौन सी है? ये सवाल आ चुका है एग्जाम, ऐसे सवाल आते हैं एग्जाम में। If the average of seven consecutive numbers is 33, which of the following is the largest number? नहीं नहीं, जीरो पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ नहीं होता ना, इसलिए जीरो जो होता है वो पॉजिटिव या नेगेटिव नहीं होता। जीरो एक न्यूट्रल नंबर यानी उदासीन संख्या होती है, ना ही तो उसको पॉजिटिव के साथ रखा जाता है ना ही उसको नेगेटिव के साथ रखा जाता है। ठीक है जी। अब क्वेश्चन, अब देखो अगर मैं सात क्रमागत संख्याओं की बात करूं तो आप कैसे करोगे कि सर आपने माना पहली संख्या ए, दूसरी संख्या a plus one, a plus two, a plus three, a plus four, a plus five, a plus six, ये होगी सात संख्या। अब इनका औसत निकालना है तो इनको जोड़ना पड़ेगा सबको, और जोड़ करके सात से डिवाइड करना पड़ेगा, तभी तो औसत आएगा। और वो किसके बराबर होगा, थर्टी थ्री के बराबर। तो जब तक आप इन संख्याओं को मानेंगे, जब तक इनको लिखेंगे, जीरो इवन नंबर होता है लेकिन सबसे छोटा इवन नंबर नहीं होता, क्योंकि खाली जीरो का कोई भी मान नहीं होता, उसको तब काउंट किया जाता है जो किसी नंबर के साथ आता है। जीरो का अपना कोई निश्चित मान नहीं होता, इसलिए उसको क्या मानते हैं, उसका मान नागण्य होता है। ओके, तो अब इसको करें तो कितना होगा, एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन ए प्लस छह पांच ग्यारह और चार पंद्रह, तीन अट्ठारह, दो बीस और एक इक्कीस।
बटा सात इज इक्वल टू थर्टी। सात ऊपर से कॉमन निकाल लिया तो ए प्लस तीन बटा सात, सात से सात कट गया बराबर थर्टी थ्री। तो ए इज इक्वल टू कितना हुआ, thirty three minus three is equal to thirty. तो ए बराबर तीस। जब ए बराबर तीस है तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी थी, ए प्लस छः। तो आपने कहा ओके, तो तीस में छः जोड़ दिए, छत्तीस इसका आंसर। लेकिन इसको करने में मैं तो बहुत फास्ट कर रहा हूं क्योंकि मैं आपको पढ़ाता रहता हूं, तो आपको बहुत ज्यादा टाइम लगा। It it is a very time taking process. तो हम अपने पुराने तरीके पर चले, क्योंकि वर्ड मुझे मिल गया क्रमागत, है ना। अब वर्ड मुझे क्रमागत मिला तो मैं इसको यहाँ कर दिया, ध्यान से समझिएगा, इधर करता हूँ। क्रमागत का मतलब क्या हुआ कि मेरे पास सात संख्याएं हैं, चलो हो गई one two three four five six seven. और मैंने क्या बताया था, जब क्रमागत संख्याएं होती हैं तो उनका औसत उनके मध्य में होता है, मिड में होता है। तो सात संख्याओं के मध्य में तो यही संख्या आएगी ना, तीन इधर से तीन इधर से, बीच में क्या आ गई थर्टी थ्री। अब थर्टी थ्री से पहले तीन संख्या कौन सी होंगी, आपने कहा thirty two, thirty one, thirty, और बाद वाली तीन कौन सी होंगी, आपने कहा thirty four, thirty five, thirty six. तो आपको आंसर थर्टी सिक्स मिल गया। तो ये सिर्फ सिंगल लाइन का सवाल है, ये है आसान कि ये वाला आसान है? आपको इनमें से कौन सा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये वाला ट्रेडिशनल मेथड अच्छा लगा, ये एडवांस मेथड से आप कर सकते हैं। क्लियर है? तो मैं तो आपको कहूंगा कि अगर आपको क्रमागत मिलता है तो एग्जामिनेशन में समय बचाना, टाइम बचाना है, तो सवाल इस तरह से करेंगे तो आपके जवाब खुशी खुशी प्रसन्न मन से चलकर खुद आएंगे आपके पास। एक और सवाल देख लेते हैं फिर, आपने इतना अच्छा उत्तर दिया है तो वन मोर क्वेश्चन गाइज आपके लिए ये रहा। सतत मीन्स लगातार, कॉन्सुकेटिव, पांच विषम संख्याओं का औसत पिचानवे है, अवरोही क्रम में चौथी संख्या कौन सी है? The average of five consecutive odd numbers is 95. What is the fourth number in descending order? 91, 95, 97, इनमें से कोई नहीं। जी देखेंगे जवाब पर क्या प्रतिक्रियाएं आपकी आती हैं, समझते हैं। उम्मीद करूंगा जवाब अच्छे से मिलेगा। सिंपल है, देखो सात सतत हैं, कॉन्जुगेटिव हैं, पांच विषम संख्या। अब मैं इसको बेसिक से नहीं कर रहा हूं, अब मैं आपको इसको एडवांस से ही बताऊंगा। देखो वन टू थ्री फोर फाइव, तो पांच संख्या है तो औसत 95 है, तो औसत मतलब बीच में आएगा 95 यहां पर आया, सतत में से लगातार है, तो जब 95 है तो आगे वाली 96, आगे वाली 97, इससे पहले 94, इससे पहले वाली 91, 93।
ठीक है ना। उसने बोला कि अवरोही क्रम, अवरोही क्रम क्या होता है? सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या, तो इनका अवरोही क्रम क्या हो गया? तो आरोही क्रम में लिखी है, तो अवरोही क्रम में क्या आएगा? आपने कहा 97, 96, 95, 94 और 93, ऐसी तो होगा। उसने बोला अब चौथी संख्या कौन सी है? 1 2 3 4, चौथी संख्या कौन सी है? इनमें से कोई नहीं। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिएगा। ये अगर यहां पर, हाँ एक मिनट रुक जाओ, इसको मैं भी हटा रहा हूं, इसको मैं भी बता नहीं रहा हूं, एक मिनट रुक जाना। अभी अभी मैं बाबा को सतत ही तो बता रहा हूं, ध्यान से सुनो, अभी मैं सतत ही तो बता रहा हूं आपको, अभी मैं विषम का बात ही नहीं कर रहा हूं, अभी इस विषम को मैं थोड़ा देर रोक रहा हूं, बार बार मैंने विषम का नाम ही नहीं लिया इसलिए कि पांच कॉन्जुगेटिव नंबर्स होते तो आप इस सवाल को ऐसे कर सकते थे, तो इसका आंसर इनमें से कोई नहीं होता। हाँ अभी बता रहा हूं आकांक्षा, डोंट वरी। अगर मैं ऑड की बात करूं तो क्या करना पड़ेगा? करना कुछ नहीं है, तरीका वही है जैसे आपने पहला वाला सवाल का तरीका वही है, तो बस बदल क्या जाएगा, ध्यान से देखिएगा। अगर मैं इसको बदलूं तरीका क्या बनेगा? आपने कहा अब अगर विषम है तो क्या करेंगे? 1 2 3 4 5, तो बीच में तो 95 आया, क्योंकि उसने विषम संख्या बोला तो विषम संख्याओं में कितने का डिफरेंस होता है? 2 2 का, तो इससे आगे वाली 97, इसके आगे वाली 99, इससे पहले वाली 93, इससे पहले वाली 91। इज इट क्लियर? तो बस आपको ध्यान रखना है वर्ड्स में, सवाल का तरीका एक ही है। अगर वो कॉन्जुगेटिव है तो चाहे वो कॉन्जुगेटिव पूछता तो जैसे मैंने पहले किया वैसे कर दिया, अगर वो विषम बोलता तो मैंने ऐसे कर दिया। तो क्या करें, सवाल आपके सामने था। अब देखो पहले नंबर पर अगर देखें तो 99, अवरोही क्रम 97, 95, 93 और 91, तो 1 2 3 4, तो 93 वो संख्या है, तो राइट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। क्लियर है, बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो अगर वो सतत बोल, विषम बोलेगा तो भी समझ में आया, अगर वो बोलेगा सिर्फ सतत संख्याएं हैं विषम नहीं बोलेगा तो भी समझ में आया। तो दोनों चीजों को क्लियरिटी समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को, क्लियर है? तो राइट ऑप्शन क्या है? 93। ओके आगे बढ़े, एक और सवाल की बात करें। स्नेहा बता दिया, वही बता रहे हैं आपको, ठीक है ना। चलो तो आगे बढ़े, एक और सवाल की बात करते हैं फिर। चलिए बताइए, पांच क्रमागत सम संख्याएं हैं। अब देखो सम संख्याओं की बात करूंगा मैं, तो पहले मैं आपको बताऊंगा अगर वो सम नहीं होती तो कैसे करते, और अगर वो सम होती तो कैसे करते। तो ए बी सी डी था ई का औसत 66 है, बी तथा ई का गुणनफल कितना होगा। फॉर एग्जाम्पल सवाल सेम है, तो उसने बोला कितनी संख्या है, पांच है, तो मैंने कहा एक दो तीन चार पांच। फॉर एग्जाम्पल सवाल में ये सम नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल सवाल में ये इवन नहीं होता, कहां गया इवन, ये हाँ इवन नहीं होता तो मैं कैसे करता, सिंपल था। उसने बोला छियासठ है, तो इसने बोला छियासठ बीच में, तो संख्या क्या होती? वो लगातार होती। ये 67, ये 68, ये 65 और ये 66। क्लियर है? सॉरी 64। अब उसने क्या बोला है कि वो इवन नंबर्स हैं, तो इवन में कैसे करेंगे? सवाल करने का तरीका बिल्कुल वही रहेगा। तो क्या करेंगे? वन टू थ्री फोर फाइव। उसने बोला ये इवन नंबर्स हैं, तो मिड वाला संख्या 66। अब इससे आगे वाली संख्या क्या हो जाएगी? 68। इसके आगे वाली दो दो का अंतर 70, इसके पहले वाली को करेंगे तो 64, 62। कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या किसी को? नो प्रॉब्लम। उसने बोला ये पांच संख्याएं हैं, ये हो गई ए, ये हो गई बी, ये हो गई सी, ये हो गई डी, ये हो गई ई। उसने बोला ई और बी का, तो बी 64 है और ई 70, दोनों की गुणा कर दो तो चौसठ गुणा सत्तर, जीरो आठ सात छंग बयालीस और दो चवालीस। ठीक है ना, क्लियर है, सबको समझ में आया भाई? जीरो सात चौकट्टा ऐसा लगे दो, सात छंग बयालीस और दो चवालीस, तो चवालीस सौ अस्सी आना चाहिए जो इसमें है ही नहीं। क्लियर बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो अब आपको सारे डाउट्स क्लियर हैं। अगर वो इवन बोलेगा, सम संख्या बोलेगा तब तो क्या करना है, अगर वो नहीं बोलेगा तो सिर्फ एक एक का डिफरेंस लेना है। इसलिए मैंने ऑड वाले में भी आपको समझा दिया और मैंने इवन वाले में भी आपको समझा दिया। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को? यस, वेरी गुड। तो चलो एक और सवाल फिर ले लेते हैं, अगर कोई समस्या नहीं है आपको तो। वन मोर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहा। पांच संख्याओं का औसत तीन सौ छह दशमलव जीरो चार है, इनमें से पहली दो संख्याओं का औसत 431 है तथा अंतिम दो संख्याओं का औसत 214.5 है। तीसरी संख्या कौन सी है? यस, पांच संख्याओं का औसत 306.04, इनमें से पहली दो संख्याओं का औसत 431 और अंतिम दो संख्याओं का औसत 214.5 है। तीसरी संख्या कौन सी है? 3360 निर्धारित नहीं किया जा सकता, इनमें से कोई नहीं। The average of five numbers is 306.04. The average of the first two numbers, digits बदलनी है, बस सवाल बिल्कुल स्टार्टिंग जैसे ही है, सिर्फ डिजिट तो चेंज है, बाकी तो कुछ भी नहीं है। चलो तो देखते हैं जवाब क्या मिलता है आपका। उम्मीद करूंगा कि जवाब सही मिलेगा। जी, पोल कर दूं? अब पोल तो यहां होता ही नहीं है, सवाल समझा दूं? चलिए देख लेते हैं सवाल का मीनिंग क्या था। अब देखो सवाल को बहुत अच्छे से समझना, एक बार में समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन क्या था? पांच संख्याओं का औसत दिया है। जब पांच संख्याओं का औसत आपको दिया हुआ है कितना? तीन जीरो छह पॉइंट ज़ीरो चार। तो टोटल कितना हो जाए, गुणा कर दें। आपने कहा पाँच चौके बीस, पाँच तीस और पाँच तिया पंद्रह, यही हो जाएगा ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसने क्या बोला, पहली दो संख्याओं का, अब जो पहली दो संख्याएँ थी उनका औसत कितना था, चार सौ इकतीस, तो इसका टोटल कितना हो जाएगा, आपने कहा दो गुणा चार सौ इकतीस, तो आठ सौ बासठ। उसने बोला अंतिम दो संख्याओं का औसत कितना है, उसने बोला दो सौ चौदह दशमलव पांच, तो टोटल कितना हो जाएगा, दो गुणा दो सौ चौदह दशमलव पांच, तो कितना हुआ, चार सौ अट्ठाईस, चार सौ उनतीस, यही होगा ना जी। बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं यहां तक। तो यानी दो और दो चार संख्याओं का टोटल कितना होगा, जोड़ दें, नौ और दो ग्यारह, छह और दो आठ और एक नौ, आठ और चार बारह, बारह सौ इक्यानवे। अब देखो आप यहां पर खुद सवाल देखो, अगर मैं बात करूं क्वेश्चन की तो यहाँ पॉइंट टू जीरो आ रहा है, इसमें तो किसी में भी पॉइंट टू जीरो नहीं है। अगर मैं इसको घटाऊंगा तो मुझे पॉइंट टू जीरो कहीं नहीं मिल रहा। क्या मुझे पॉइंट टू जीरो मिल रहा है? क्योंकि जब मैं घटाऊंगा तो लास्ट में पॉइंट टू जीरो बचेगा ना, यहाँ पूरी पूरी संख्याएं आ रही हैं, तो मतलब क्या है, यानी इनमें से कोई भी आंसर नहीं है, तो राइट ऑप्शन डी हो जाए। क्लियर है भैया, समझ में आ गई बात? कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी, कोई कष्ट, टेंशन तो किसी को नहीं है सवाल में? वेरी गुड। प्रिया क्या समझ नहीं आ रहा आपको? जी प्रिया जी क्या समझ नहीं आ रहा बताइए मुझे। क्लियर है? तो आप थोड़ा सा एडवांस दिमाग भी लगाएंगे, सोचेंगे तो सवाल बड़ी आसानी से हो जाएंगे। एक और प्रश्न लेता हूं आपके समक्ष, ये रहा, चलो बताओ। तेरह संख्याओं का औसत अड़सठ है, प्रथम सात संख्याओं का औसत सिक्सटी थ्री तिरसठ है, जबकि अंतिम सात संख्याओं का औसत सत्तर है। सातवीं संख्या क्या है? ये वाला समझ नहीं आया, ये वाला समझ नहीं आ रहा है मुझे लग रहा है। क्वेश्चन नंबर लिखें आप, कौन सा समझ नहीं आ रहा है। अगर आपको कोई समझ में नहीं तो मुझे क्वेश्चन नंबर जरूर बता दें, कि मैं समझ जाऊं, मैं उस सवाल को फिर से करा दूं। क्वेश्चन नंबर तेरह संख्याओं का औसत सिक्सटी एट, इनमें से प्रथम सात संख्याओं का देखो, जब तेरह संख्याओं का औसत सिक्सटी एट है, आप तो समझ गए होंगे आप, दोबारा समझो, इतना आसान सवाल था, पहले इसको समझा दो, इसमें दिक्कत हो रही है शायद आपको। देखो पांच संख्याओं का औसत कितना है, इतना, तो पांच संख्याओं का औसत एवरेज तीन सौ छह दशमलव जीरो चार है, तो मुझे बताओ इनका टोटल क्या होगा, पांच संख्याओं का टोटल। आप कहेंगे एवरेज में एवरेज में संख्याओं की गुणा कर दो, तो कितना आया? पांच चौके बीस, पांच छंग तीस और पांच तीन पंद्रह, यही आएगा टोटल। तो यानी उन पांच संख्याओं का टोटल एक हजार पांच सौ तीस दशमलव दो जीरो है। यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं। उसने बोला पहली दो संख्याएं, तो पहली दो संख्याओं का औसत कितना है? उसने कहा चार सौ इकतीस। तो इसका टोटल कितना हो जाएगा? आपने कहा दो गुना चार सौ इकतीस, जब आपने गुणा की तो आठ सौ बासठ हो गया टोटल। उसने बोला अंतिम दो संख्याओं का टोटल कितना है? उसने बोला दो सौ चौदह दशमलव पांच, तो टोटल कितना हो जाएगा? आपने कहा दो गुणा दो सौ चौदह दशमलव पांच, तो चार सौ उनतीस हो गया ना ये। जब गुणा करोगे भाई दो सौ चौदह मीन्स चार सौ अट्ठाईस, आधा आधा उनतीस, नौ हो गया ना। अगर मैं यानी पांच संख्याओं का योग कितना इतना, चार संख्याओं का योग कितना इतना, तो नौ और दो ग्यारह, छह और दो आठ और एक नौ, आठ चार में से चार गया, आठ चार बारह, तो ये बारह सौ इक्यानवे बना। तो अगर मैं पांच संख्याओं के टोटल से चार संख्याओं का टोटल घटाऊंगा तो मुझे टोटल पांच जो बीच में संख्या मिड टर्म में मिल जाएगी ना, मध्य की संख्या जो बची वो मिल जाएगी। तो आपने क्या काम किया, एक हजार पांच सौ तीस दशमलव दो जीरो में से जब आपने बारह सौ इक्यानवे घटाए तो दशमलव के पॉइंट टू जीरो आएगा ना लास्ट में, बाकी घटा लो, दस में से एक गया नौ, बारह में से नौ गए तीन, चार में से दो गया दो, दो सौ उनतालीस पॉइंट दो जीरो आया। तो क्या इसमें कोई सा दो, पहले बात तो इसे पहचान लो पॉइंट टू जीरो किसी ऑप्शन में नहीं है, इसलिए हम इसको बोलेंगे इनमें से कोई नहीं। अभी क्लियर है? सारे सवाल वैसे ही तो जैसे आप पढ़ते आ रहे हैं, सारे सवाल ऐसे ही हैं। एक और सवाल, चलो ये रहा, अब बताओ, तेरह संख्याओं का औसत अड़सठ है, इनमें से प्रथम सात संख्याओं का औसत तिरसठ, जबकि अंतिम सात संख्याओं का औसत सत्तर। तो सातवीं संख्या बताओ। सारे सवाल का लेवल एक ही जैसा है, बस आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं और कुछ भी नहीं है। तो जल्दी से करके बताओ इसका आंसर क्या होगा, देख लेते हैं। उसने बोला तेरह संख्याओं का जो एवरेज है वो है सिक्सटी एट, तो मैंने कहा इसका टोटल कितना होगा? आपने कहा कि सर तेरह टोटल संख्याएं थी, एवरेज था सिक्सटी एट, मल्टीप्लाई कर दी जी, तेरह अट्ठे एक सौ चार, हासिल लगे दस, तेरह छंग अठहत्तर और दस अट्ठासी, आठ सौ चौरासी। बात समझ में आ गई? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? ओके, अब क्या करें, अब दूसरी बात करते हैं। उसने बोला कि इनमें से सात प्रथम संख्याओं का औसत तिरसठ था, तो पहली सात संख्याओं का जो एवरेज है वो कितना है? आपने कहा सिक्सटी थ्री, तो इनका टोटल कितना हो जाएगा? आपने कहा सात मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी थ्री, तो सात तीन इक्कीस, सात छंग बयालीस और दो चालीस, सात इक्कीस, सात छंग, ठीक है।
बात समझ में आ गई? ओके, अब क्या करें? उसने बोला कि अंतिम सात संख्याओं का एवरेज कितना है? आपने कहा वो सत्तर था, तो टोटल कितना हुआ? आपने कहा सात गुणा सत्तर, चार सौ नब्बे। अगर मैं इन सात और सात संख्याओं को जोड़ूं तो टोटल संख्या चौदह हो गई। इनको जोड़ें तो एक, नौ और चार तेरह, चार चार रख नौ, तो यानी एक संख्या दो बार रिपीट हो रही है, बीच वाली सातवां जो नंबर है वो रिपीट हो रहा है ना बार बार। आप खुद देखो भाई, बीच वाला नंबर रिपीट हो रहा है, सात पहले गिनी, सात बाद में गिनी, तो मिड वाला नंबर दो बार जोड़ दिया चौदह। तो इस चौदह वाली संख्या में से अगर तेरह वाली संख्या को घटाऊं तो एक जो बचा नंबर बीच वाला वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो आपने कहा मिलेगा। तो आपने कहा नौ सौ इकतीस में से आपने आठ आठ चार घटा दिया, तो जब तेरह में से सॉरी तीन हासिल ग्यारह में से चार गए तो सात, और बारह में से आठ गए तो चार, सैंतालीस। तो वो जो सातवीं संख्या वो फोर्टी सेवन है। बात समझ में आ गई? जो संख्या है वो फोर्टी सेवन है। इज इट क्लियर नाउ? सभी लोगों को क्लियर है? बहुत बढ़िया, क्लियर होना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। तो भाई अगर आपको सवाल क्लियर हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। तो भाई मेरा यही अनुरोध है आप सब लोगों से, अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो भाई इसको जो है ना लाइक शेयर करते रहो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, जिससे कि आपको मेरे सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो भाई don't forget to subscribe our channel और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मुलाकात होगी अब आपसे नेक्स्ट सेशन में अच्छे सवालों के साथ। धन्यवाद।